अस्सलामुअलैकुम। आज है संडे और संडे मतलब पिछले संडे के है। आज मैं संडे को ऐसे अपलोड कर रही हूँ। तो संडे के दिन है, ये सुबह का टाइम है। सुबह मॉर्निंग में चार चार बजे उठ गई थी। फिर हस्बैंड को और बच्चों को उठाई, मैं बोली चलो हम लोग मॉर्निंग वॉक पे चलते हैं, आज हस्बैंड के साथ जाऊंगी। तो फिर मैं हस्बैंड के साथ आ, मतलब सबको तैयार वैयार होते हुए हो गए, सूरज निकल चुके थे और बस ब्रिज से इधर से क्रॉस करना था। हमेशा हम लोग ब्रिज के उस पार से वॉकिंग करते, इस बार ब्रिज से हम लोग इस बार तो हम लोग आ गए थे लिफ्ट से ऊपर और निज़ार आ रहा था सीढ़ी से ऊपर, तो बस निज़ार अभी नीचे दिख रहा है। तो चले आप लोग को दिखाती हूँ ब्रिज को। ब्रिज क्रॉस कर चुकी हूँ, बट मुझे यहाँ से ना प्लेन का वीडियो बनाना था कि यहाँ से प्लेन का वीडियो बनाऊंगी तो कैसा दिखिएगा, क्या व्यूज़ होगी। तो प्लेन तो दिखा नहीं और बस और कार मतलब ये ट्रक इतना दिख रहा था, इतना दिख रहा था कि बस कहना नहीं। जितने भी ट्रक लगे थे ना, तो ये सारा fish market का लगा था, मछली का मेरे हिसाब से, क्योंकि इधर नियर में समुंदर है और बगल में है fish market, तो बस उसी से रिलेटेड यहाँ पे जितने भी कार लगे सब में फिश डिस्ट्रीब्यूट होता है और बगल में और मतलब समुंदर है, समुंदर सी। तो बहुत ही देर वेट करने पर एक प्लेन आ रही है। तो ये है प्लेन की व्यू, ये लैंडिंग होने वाली है प्लेन। ये Dubai आ रही है, जा नहीं रही, Dubai आ रही है। तो प्लेन तो देखने में एमिरेट्स ज़्यादा अच्छा लगता है। एमिरेट्स ये भी एमिरेट्स ही है, बट ये बहुत पतला वाला एमिरेट्स है, वो डबल वाली होती है ना, मोटी वाली सी, वो प्लेन, वाह, वो जब नज़दीक से देखते हैं तो लगता है कि एरोप्लेन, ओरिजिनल एरोप्लेन तो यही है। तो व्यू देखिए कितना खूबसूरत है। ये इंटरनेशनल टर्मिनल थ्री पे लैंड करेगा। खैर इंटरनेशनल पता मैं पता नहीं मैं क्यों बोल दी। खैर चले, मैं लिफ्ट से ऊपर से आ चुकी थी, अब मैं लिफ्ट से नीचे जाऊंगी। ये मैं आपको व्यूज़ दिखा रही हूँ रोड का। ये ये है देरा, देरा से सामने आपको एक होटल दिख रहा है, ये फेमस होटल है, हयात एजेंसी होटल। खैर चले, मैं आपसे सीढ़ी से लेकर के चलती हूँ और आज मैं जाऊंगी नई नई जगह पे, जहाँ मतलब पिछले हफ्ता मैं गई थी ना, जब जिस बीच पे, तो बीच पे गई थी तो बाई कार गई थी। आज बीच पे नहीं जाऊंगी, पर जिस ब्रिज से, जिस फ्लाई ओवर से, नहीं वो ब्रिज है, जिस ब्रिज से क्रॉस करके हम लोग बी, बीच पे गए थे, तो आज उधर वॉकिंग करने जाऊंगी, क्योंकि वो वॉकिंग ट्रैक भी बना है।
खैर तो हम लोग इधर से ये देखिए अभी दूसरी प्लेन आ चुकी है। ये वो ब्रिज, ये तो रोड क्रॉस करने वाली है, फ्लाईओवर है। तो बस हस्बैंड ऊपर से भी आ रहे, मैं उनका वेट कर रही हूँ। वो शायद किसी से बात कर रहे थे तो उनका लेट हो गया। और यहाँ लिफ्ट भी लगी है, आराम से आप लिफ्ट से, मैं मैं चढ़ती लिफ्ट से उतरती सीढ़ी से हूँ, क्योंकि चढ़ना तो ये सबको पता है कि चढ़ना कितना मुश्किल लगता है। खैर इधर हस्बैंड आ रहे हैं तो और मैं आगे के व्यू दिखाती हूँ। और निशाज निसार भी एक्साइटेड है कि चले आज हम लोग नई जगह पे जा रहे हैं। तो अभी मैं आप लोग को ये दिखा रही, इधर तो पूरा बस वैन ही वैन लगा है, वो सारा पक्का फिश का ही वैन है सब। वो फिश पूरा लगता है Dubai में डिस्ट्रीब्यूट होता है, इधर से जाता है, क्योंकि ये मेन मार्केट है फिश का। ये है Dubai का बस स्टॉप, तो मैक्सिमम लोग को पता है और कुछ लोग को नहीं पता, तो ये बता देती हूँ। ये ग्लास लगा और इसमें एसी लगा है। यहाँ Dubai का बस स्टॉप में एसी लगा भी होता है और इसमें एक डिस्प्ले भी लगा होता है जिसमें टाइमिंग आपको बताता है कितने बजे कौन सी बस आएगी। खैर टाइम लैप्स में वीडियो बना दी और स्पीड में हम लोग इधर आ चुके हैं। ये ये है नई बनी है, नई बनी है, एकदम नई बनी। जब मैं आई थी उस टाइम ये सब कुछ भी बिल्कुल भी नहीं था। आने का दो साल के बाद ये सब बनना शुरू हुआ और उसके बाद अभी चार साल हो गए हैं, तो ये अब कंप्लीट हो गया फाइनली। और देखिए अभी देख के ही लग रहा है ना कि न्यू है। और इसके बस सामने अभी आपको दिख नहीं रहा, इसके राइट साइड में fish market है, ये देखिए इधर। खैर अभी हम लोग इस ब्रिज के ऊपर जाएंगे। अभी बच्चे बस, बस थक गए हैं, बहुत दूर से आ रहे हैं ना, एक किलोमीटर तो हो गया चल चल कर। पर सुबह का टाइम है, मौसम अच्छा है और हवा भी चल रही है, पर ज़्यादा नहीं चल रही है पिछले वीक की तरह। नहीं, पिछले मैं तो थर्सडे को गई थी, आज तो संडे है। खैर तो निशास का प्लान है कि सीढ़ी से चले। मैं बोली कि नहीं, मैं बिल्कुल भी नहीं जाऊंगी, सीढ़ी से चढ़ूंगी, मैं तो लिफ्ट से जाऊंगी। सीढ़ी से चढ़ने में हालत ही खराब हो जाएगा, ऊपर से ब्रिज पे और भी इतना ऊंचाई। खैर मैं निशास को भी मना कर दी कि नहीं मत जाओ सीढ़ी से, थक जाओगे बहुत ज़्यादा। दो लिफ्ट थी तो एक साइकिल वाले आए, क्योंकि कुछ लोग साइकिलिंग भी करते हैं, तो और साइकिलिंग में ज़्यादातर देखिए मतलब इंडिया पाकिस्तान नहीं थे, फिलीपीन, पता नहीं कौन से कंट्री के थे, बस फिलीपींस मुझे ऐसा लग रहे थे। एक लिफ्ट तो जा चुकी थी, हम लोग दूसरे लिफ्ट में आ गया। दूसरे लिफ्ट में आने के बाद लिफ्ट में बहुत अच्छी सी प्यारी सी म्यूजिक बज रही थी और एसी पूरा फुल एसी थी। और इसमें म्यूजिक क्योंकि न्यू बनी है तो न्यू टेक्नोलॉजी के हिसाब से सब बनी हुई है, तो बहुत अच्छी सी म्यूजिक हो रही थी। बस ये देखें, आप देख के समझ सकते हैं कि मतलब सीढ़ी से आते हुए कितना थक जाती। मैं तो बस सीढ़ी पे ही आधा मर जाती, आधा जिंदा रहती, जितना ऊंचा ऊपर आना था। बच्चे को तो कुछ नहीं होगा, बच्चे फुल एनर्जी है।
खैर हम लोग ऊपर आ चुके हैं। ऊपर आने के बाद देखिए कितना अच्छा लग रहा है, सन्नाटा है, बस इधर वॉक कर सकते हैं। ये इधर देखें, पर हम लोग जैसा एक और भी है इंसान यहाँ बैठे हैं, वो भी बेचारा अकेले बोर हो रहे हैं। हम लोग तो चार बंदे हैं, ये तो अकेले बैठकर एंजॉय कर रहे हैं, मतलब इन्हें भी अकेला पसंद है इसलिए इधर है। तो ऊपर से ये देखे सिर्फ truck truck bus truck bus, सिर्फ यही व्यूज है इसकी। और आगे चल के मैं दिखाती हूँ आपको, इधर समुंदर का व्यूज है। तो बस निसार निसार इतना ऊंचाई पर आकर देख रहे थे, तो बस एंजॉय ही कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं। बुरा कुछ तो फील कर नहीं सकते क्योंकि बुरा तो कुछ है नहीं और अच्छा प्लेस है। तो आपको इधर ये नया नया देरा आइलैंड, देरा आइलैंड जो बना है ना वो वही है। ये उसका रास्ता है देरा आइलैंड का जाने का। ये जो ब्रिज है, आप इस ब्रिज से क्रॉस करके देरा आइलैंड जा सकते हैं। तो बस निज़ार निज़ार कह रहा है कि बस मम्मी रोज़ आ जाया करे सुबह सुबह। मैं बोली कि तुम तो रोज़ सुबह स्कूल जाते हो, आज तो संडे है। और ये ब्रिज में ये देखिए बीच में इस तरह की ज्वाइनिंग थी और ये लोहा का बना हुआ था और बच्चे इससे दो, दोनों एक दूसरे को क्रॉस करके बस खेल रहे थे। और जो जिसे साइकिलिंग करना वो साइकिलिंग कर रहे थे। और यहाँ से ये देखें ये रोड है, यहाँ शायद नॉर्मल लोग को आना। ये दोनों जो बोट दिख रही है ये पुलिस की बो, बोट है, ये सुरता का बोट है। सुरता कार देखे है ना, ये सुरता बोट है। तो शायद सुरता लिखा हुआ आपको नहीं दिख रहा है। और भी किसी किसी चीज़ का ऑफिस है और क्या चीज़ का ऑफिस है सब साफ नहीं दिखाई दे रही है। तो चलिए मैं आगे और आपको चल करके दिखाती हूँ। तो यहाँ से आपको समुंदर का व्यूज़ दिखेगा। और ये वही समुंदर है जिसे हम लोग फेरी में बैठकर इधर से ही क्रॉस करके शारजा गए थे। यही वो लुक है, मतलब लुक मतलब मतलब व्यू। तो अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। तो मैं तो हर वीडियो में यही बोलती हूँ अच्छा लगा, क्योंकि कम लोग थे <laughs> ज़्यादा लोग नहीं थे। ज़्यादा लोग होते तो अच्छा नहीं लगता, कम लोग हैं तो अच्छा। निज़ार थक चुका था और निज़ार बस अपने पापा के पीठ के ऊपर आकर एंजॉय कर रहा था बस। तो पापा का तो अपने पापा कह रहे, पापा तो थक गए थे पर बच्चे तो भी थक गए थे। तो पर निज़ार अपने पापा को बोले कि नहीं मैं ज़्यादा थक गया हूँ। खैर दोनों का थकना थकना ख़त्म करे और हम लोग इधर आ चले हैं fish market तरफ। पहले हुआ fish market जाएं या नहीं जाएं, जाएं कि नहीं जाएं, फिर हुआ कि नहीं चले, जब यहाँ पर आ चुके हैं तो फ़िश ले लेते हैं। पर पता है फिर यहाँ आकर के ना बहुत बड़ी गलती हो गई थी। गलती क्या हुई थी मैं आगे बताऊंगी। खैर।
बहुत सुबह सुबह हम लोग आ चुके थे, इधर सब कुछ बंद है या ये सब है बच्चों की प्ले एरिया। और ये सब का टिकट आपको मतलब thirty minutes, forty minutes, fifteen minutes ऐसे। और टिकट आपको जैसे पंद्रह मिनट का तो फिफ्टी दरहम, सिक्सटी दरहम, हंड्रेड दरहम, ये सब प्राइस होती है। ये सब छोटी छोटी शॉप है और ये जो सब बंद है और सब कपड़े से ढका है। और ये पोछा लग रहा है, ये पोछा मतलब हम लोग के लाइन <laughs> पोछा लगाने वाली मशीन है और क्या क्लीनिंग हो रही है। और इधर सारे शॉप तो बंद है, बस हाँ ये है कि जब तक मैं फिश खरीद रही थी ना और जब fish market में घूम रही थी, इतना करते हुए जब रिटर्न बैक रिटर्न आई तब तक सारा शॉप ओपन हो चुका था। तो हम लोग को जाना fish market तरफ, पर निजार को जाना वॉशरूम, तो हम लोग इधर आ गए vegetable market की तरफ। तो इधर मतलब ये फ्रूट मार्केट है, फ्रूट एंड वेजिटेबल दोनों। वो हम लोगों को इधर से कुछ खरीदना है नहीं। इधर आपको हनी मिलेगा, एग मिलेगा, क्या लिखा है ना फार्म, तो इधर ये चीज़ मिलेगा आपको, हर चीज़ मिलता है यहाँ, हर चीज़ अवेलेबल है। पहले नहीं था पर अब हर एक चीज़ मिलती है। हाँ मुझे लगता है यहाँ सामान खरीदने के लिए फुल एक्सपीरियंस चाहिए, चाहे वो फिश हो, चाहे वो वेजिटेबल हो, चाहे वो खजूर हो, चाहे कुछ भी हो। जो हमेशा आते हैं वो उन्हें आते आते एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो नहीं तो ऐसे तो एक दो बार मुझे लगता है इंसान बेवकूफ़ ही बनता है। खैर इधर आने के बाद उधर गए तो वॉशरूम उधर बंद था मॉर्निंग के टाइम में, पता नहीं क्या वजह से। तो फिर इधर बहुत बड़ी एलईडी लगी थी और वेटिंग एरिया है ये, तो आप बैठ जाएं, बैठ के वेटिंग एरिया में बस एलईडी में जितनी भी ऐड चल रही है बस उसे देखते रहें। ये Dubai का पूरा कहाँ क्या है नहीं है वो सब सब चल रहा। तो ये पता नहीं मैं निज़ार का वेट कर रही थी, निज़ार अपने पापा के साथ में गया था वॉशरूम, और उसका वॉशरूम से आने में टाइम लगा दस मिनट। जब तक हम लोग वेट कर रहे थे, जब तक मैं इस डिस्प्ले का वीडियो बना रही थी। ये मेट्रो तो ये तो वो कहाँ क्या ये चारों तरफ तो कुछ ज़्यादा ही मैं देर जब तक जब तक मैं बैठी रही तब तक मैं इसका ही वीडियो बना रही थी कि चले आप लोग भी देख लें क्या वेट करके कि वे अगर वहाँ वेट करना हो तो जब तक डिस्प्ले पे जो लगा है ना, ये सुबह सुबह की क्लीनिंग हो रही है, पूरे दिन लोग आते हैं तो ग्लास को टच कर रहे छू रहे, जो पता है इस पे ये वाइट वाइट में जो लेके जा रहे हैं, इसमें फिश लेके जा रहे हैं, सारा फिश बराबर। हम लोग अंदर आ चुके हैं fish market में, और fish market में आने के बाद हम लोग को लेना था सिर्फ सिर्फ सैलमन फिश लेना था और कुछ भी नहीं, क्योंकि हस्बैंड सेरी फिश खा खा कर बोर हो गए थे। सैलमन लेना, और सैलमन सबसे महंगा फिश देता है, जिस भी जिससे भी पूछे फोर्टी फाइव दरम, फोर्टी फाइव दरम, एक थर्टी दरम का दे रहा था फिश।
और ये है प्रॉन्स, बड़ी साइज़ की, मीडियम साइज़ की, छोटी साइज़ की। तो जिसे प्रॉन्स बहुत ज़्यादा पसंद है वो लोग खाते हैं, मेरे घर में कोई नहीं खाता। निशास तो कहता है ये खाने की चीज़ है, ये कीड़ा है, <laughs> ये इंसेक्ट है, इसे खाते हैं कैसे कोई? मुझे देख करके बहुत अजीब सा लगता है, ये इंसेक्ट है, मैं तो बिल्कुल नहीं खाऊंगा। खैर मैं खाती हूँ छोटी वाली, अब बच बच्चे नहीं खाते तो मैं नहीं। ये अंडा है मछली का। खैर इधर ये शार्क फिश था, ये देखिए ब्लू कलर का कितना प्यारा लग रहा है। फिश तो यहाँ बहुत है, पर हम लोग तो ज़्यादा फिश नहीं खाते और ज़्यादा फिश के बारे में पता भी नहीं है। तो सैलमन फिश निशास को बहुत पसंद है, बस निशास के लिए लेने के लिए आई थी। तो सैलमन भी दो तरह का फिश है, एक नॉर्वे का है, एक ईरान का है, पता नहीं मैं कंफ्यूज हो रही हूँ शायद। और ये पता है सैलमन फिश का साइड वाली है, ये आपको दस दरम के जी दे रहा है। देखने में ऊपर से लग रहा है कि चलो ले लेते हैं, कोई बात नहीं, फ्राई करके सैलमन का टेस्ट तो आ जाएगा। टेन दरम सैलमन। और जब मैं गौर से देखी ना, अंदर में ना सिर्फ ना उसका चमड़ा, छिलका उल्का, जिंदा गंदगी सब भरा हुआ था। खैर जिसे जो मन भर रहा था वो ले रहा था, मैं तो नहीं नहीं ली। मैं ये शेरी फिश है, शेरी फिश मुझे लेना था, बट हस्बैंड बोले कि नहीं मुझे नहीं लेना, बस सैलमन लेने आया तो सैलमन ही लेके जाएंगे। तो उसके साथ साथ में ये फ़िश पर मुझे नज़र पड़ गई, ये मुझे फ़िश नहीं लग रहा था, ये क्यूब शेप में बना था ये फ़िश। तो फिर ये ब्लैक पॉम्पलेट है, ये अच्छी लगती है, इसकी टेस्ट अच्छी है, पर ट्वेंटी दरम के जी, ट्वेंटी फाइव दरम के जी, ये तो महंगा दे रहा है। तो फ़िश हम लोग सैलमन फ़िश ले चुके हैं और वो जो क्यूब शेप में दिख रहा था ना, वो फिफ्टीन दरम के जी, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव दरम के जी बोला था, पर फिफ्टीन दरम के जी दिया। हस्बैंड बोले कि चलो ले लो, पता नहीं कौन सा नाम बताया हस्बैंड, मुझे नहीं पता था। खैर एक के जी थर्टी फाइव दरम के जी दिया सैलमन, नहीं फोर्टी दरम के जी, और ये दिया था फिफ्टीन दरम के जी। तो हम लोग ले चुके थे। मुझे इधर से लेना था, इधर ग्रोसरी आइटम वाले एरिया में आ चुकी हूँ, तो मुझे इधर से लेना था मखाना, क्योंकि इधर खुला हुआ मिलता है और अच्छी प्राइस मिलती है और मैं इसी शॉप से लेकर उसके जा, जाती हूँ। एक स्नैक्स लेके जाती हूँ, वो बहुत अच्छी है। तो मैं मखाना लेकर के ली और उसके बाद बच्चों को लग गई भूख, और इधर कोई कैफेटेरिया थी नहीं, और इधर जो भी मिल रहे थे तो पिज़्ज़ा मिल रही थी, वो भी थिन पिज़्ज़ा नाइन दरम की। तो निज़ार कह रहा है मम्मी मुझे ये सब सुबह नाश्ता में नहीं खाना क्योंकि मेरा पेट नहीं भरेगा, क्योंकि हम लोग का ये कल्चर नहीं है, हम लोग का ये खाने का नहीं है, तो हम लोग नहीं खाते। खाते हैं बस मन एक होता है ना शौक से खा लिया, एक होता है कि नहीं हम लोग को सुबह का नाश्ता है तो हम लोग को जो खाना वो, तो इतना छोटा निज़ार है वो वही कह रहा है नहीं नहीं ये सब नहीं खाना, इससे पेट नहीं भरेगा और मुझे ये सब चीज़ पसंद नहीं है कि सुबह सुबह खाली पेट में हम लोग ये सब खा लें, तो नहीं, तो वो रेडी नहीं हुआ, पता नहीं इसके ऊपर क्या क्या है। तो खैर हम लोग फ़िश लेकर दो के जी फ़िश लिए, एक वो क्यूब शेप वाली फ़िश, पता नहीं नाम मुझे नहीं पता उस फ़िश के, हस्बैंड को पता। आने के बाद खाना बनाई, चावल दाल और चिकन, यह है दोपहर का लंच।
और खाना वाना खा कर सो गई, बाहर कहीं भी घूमने के लिए नहीं गई थी। फिर शाम के टाइम में फिर शॉपिंग करने के लिए मैं गई। और ये है पिल्लो, इतना सॉफ्ट, मुझे इतना क्यूट लगता है। मैं जब जाती हूँ तब मैं इसको देखती हूँ, मन करता है इसे खरीद लूँ। पर ये इसे पता है, ये बैक साइड में लगाने का, ये सर मतलब सर के ऊपर नहीं लगाने का, बैक साइड में, जैसे शायद कार वार में बैठते हो या फिर आप चेयर पे बैठते हो ऑफिस में लॉन्ग टाइम तक। तो तो मैं आप लोगों को ये दिखा रही हूँ कि यहाँ देखें, मुझे लेना है प्रेयर मैट। तो मैं इस सेक्शन में आई तो ये देखें, ये क्या दिख रहा है आपको, ये कॉटन वाले में मिल रहा है ये टॉवेल, जिसको हम लोग का बिहार में, ये हम लोग का बिहार का ना समझो कि एक ट्रेडिशनल स्टाइल है ना, गमछा रखना, वही वो गमछा है। कोई गमछी भी बोलते, कोई गमछा बोलते हैं। और मुझे लेना है प्रेयर मैट, नज़र नमाज। तो ये देखें जितना भी यहाँ पर है ना, ये ये वन साइड टू साइड वाला ना, ये मेड इन तुर्की है, जिसका प्राइस है देख लें फिफ्टी नाइन दरम, मतलब सिक्सटी दरम रख लें, क्योंकि पॉइंट में कुछ ना कुछ होगा ज़रूर। इससे पहले मैं ख़रीद के लेके गई थी फोर्टी नाइन में, फोर्टी नाइन में। ये भी, ये मुझे पसंद आ रही थी, बट फिर मुझे इस पे नज़र आ गई। तो सारा था फिफ्टी नाइन दरम का, पर ये मैं तो इसको फिफ्टी नाइन दरम समझ के ही ख़रीदी, पर ख़रीदने के बाद पता के बाद पता चला कि नहीं, इसके प्राइस कम है। और ये जिस जिस ब्रांड के मैंने लिया ना, वो एक ही पीस था इस, और सेम इसी ब्रांड का मैं पहले लेके गई थी। ये डोरमेट फाइव फाइव दरम की लगी हुई थी, तो मैं सोची ले ली, फिर मैं सोची नहीं फाइव दरम की एक दो वॉश में ख़राब हो जाएगा, फिर यही सोच के मैं नहीं ली। पर मैं प्रेयर मैट ली और जर नमाज, और बहुत अच्छी क्वालिटी वाली एक ही बची थी जो अभी नई आई है ना, सिक्सटी सिक्सटी दरम वाली, वो पतली है, पर ये मैं जो ली हूँ ना, ये फिफ्टी दरम की है। और ऑयल भी ख़त्म हो गया था तो वो ले ली, ये मैं लेकर आई हूँ। तो कैसा लगा आप लोग को ये वीडियो? फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।